नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पिछली लाइव क्लास में आपको बताया है कि हम बहुत ही आसान ट्रिक आपको बताएंगे पोयम का Central Idea लिखने की। तो Central Idea चाहे किसी भी पोयम का आ जाए, बस आपको उस पोयम का नाम तो दिया ही जाएगा प्रश्न पत्र में, क्वेश्चन पेपर में, और उसके पोएट का नाम आपको आना चाहिए और अलग से आपको उसका Central Idea करने की ज़रूरत नहीं है याद। क्यों? क्योंकि हम आपको इस वीडियो में वही बताने वाले हैं कि आप Central Idea किसी भी पोयम का हो, बस उसके आपने क्वेश्चन आंसर तो याद किए ही होंगे, Central Idea याद नहीं किया है तो आप Central Idea लिख सकते हैं बिना याद किए और तीन में से तीन नंबर प्राप्त कर सकते हैं जांचने वाले से, और वो देगा नंबर। चलो तो देख लेते हैं कैसे, हम खुद आपको लिख के बताते हैं, ठीक है, एक पोयम का Central Idea.
डियर स्टूडेंट्स देखिए, हम आपको बता रहे हैं Central Idea कैसे लिखना है, ठीक है। तो Central Idea लिखने के लिए सबसे पहले तो हम ब्लैक पेन से बढ़िया सुंदर हैंड राइटिंग में डालेंगे आंसर, ठीक है, आंसर ऑफ क्वेश्चन 16 पे आएगा ना, तो क्वेश्चन नंबर 16 हम डाल देंगे, ठीक है। अकेले आंसर 16 डाल दें तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो हमें क्या करना है, बिल्कुल भी याद नहीं है आपको Central Idea. मान लीजिए क्वेश्चन आ गया कि write the central idea of the poem The Road Not Taken, ठीक है, The Road Not Taken poem का आ गया, तो हमें कुछ नहीं करना है। हमें यहाँ ये लाइन जो खींचेंगे हम पेपर में, आंसर शीट में, उसके किनारे पे हमें यहाँ एक लाइन छोड़ देना है। यहाँ पे ये एक लाइन छोड़ के यहाँ से हम लिखेंगे किनारे पे पोयम, क्या लिखेंगे, ब्लैक पेन से लिखेंगे पोयम और डैश कर देंगे। फिर ब्लू पेन से हम पोयम का यहाँ, यदि ब्लैक पेन नहीं है तो हम ब्लू पेन से भी लिख सकते हैं, बस साफ सुथरा लिखना है, ठीक है। तो हम पोयम का नाम लिख देंगे The Road, ठीक है, Not Taken, Not Taken, ये हमने ऐसा लिख दिया, ठीक है। तो my dear student, ऐसा पोयम का नाम लिख देना है। अच्छा, मैंने एक छोटी सी मिस्टेक कर दी, यहाँ पे आपको बीचों बीच एक लाइन, यहाँ पे Central Idea लिखना था तो मैं यहाँ लिख दे रहा, Central Idea लिख देना है बीचों बीच, क्या लिख देना है, Central Idea, ठीक है, ऐसा। और पोयम ऐसा लिख देना है, poem The Road Not Taken. और फिर, फिर हमें क्या करना है, पोएट लिखना है, पोएट। तो इसके पोएट का नाम हमें याद होना चाहिए, क्योंकि हमने पहले भी आपको बताया है सारी पोएम्स के नाम और सारे उनके पोएट्स के नाम आप याद कर लीजिए। तो पोएट का नाम है रॉबर्ट फ्रोस्ट, तो हम लिख देंगे रॉबर्ट फ्रोस्ट, ठीक है।
ये हमें तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा हमारा, तो हमें तीन नंबर का क्वेश्चन एक सिंगल पेज पे करना है। देखो इतना कर लिया, अभी Central Idea याद नहीं है, ठीक है, बिल्कुल याद नहीं है, बट हमें इसके दो चार क्वेश्चन आंसर याद तो होंगे ना, बिल्कुल होंगे। तो, तो कोई भी पोयम का Central Idea आए, आपको अब यहाँ से एक लाइन छोड़ करके यहाँ से स्टार्ट करना है, थोड़ा सा यहाँ इस लाइन से गैप देना है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे हम, अकॉर्डिंग टू पोएट, ठीक है, अकॉर्डिंग टू पोएट, इतना हमें लिखना है सब Central Idea में, कोई भी आ जाए दुनिया का। अब, अब इस पोएम के The Road Not Taken poem के जितने हमें क्वेश्चन आंसर याद हैं, कम से कम तीन क्वेश्चन के आंसर हमें यहाँ क्रम से लिख देना है मिला के। जैसे हम लिख रहे हैं, इसका हमें एक याद है इस क्वेश्चन का, where does the traveller find himself, what problem does he face, ये वाला याद है, तो हम इसका आंसर यहाँ लिखते हैं। क्या लिखते हैं, द ट्रेवलर, यहाँ मिला के द ट्रेवलर, ठीक है, the traveller finds himself, finds, थोड़ा सा मोबाइल पकड़ना पड़ रहा है मुझे, एक हाथ से लिखना पड़ रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, आपको बिल्कुल साफ सुथरी राइटिंग में लिखना है। Himself at a point, at a point where two roads diverge, where two road, two roads diverge, ठीक है, ये हमने यहाँ लिख दिया। अब आगे भी हम इसमें आंसर भी और रह गया है, his problem, his problem is that, is that he can not, he can not decide which road he should take, ठीक है, which road he should take, full stop. ये एक आंसर हमने अभी इसमें लिख दिया। अभी हमें इसके दो आंसर, कम से कम दो तीन आंसर तो याद होंगे ना हर एक पोएम के आपको, ठीक है, पोएम के जितने आंसर याद हैं उनको क्रम से आपको मिला के लिख देना है। फिर यहाँ एक आंसर हो गया, अब हम दूसरा आंसर यहाँ से लिख देंगे start. He chose the road, हमें दूसरा भी याद है, जैसे कि which of the two roads did the poet choose and why, ये क्वेश्चन है, इसका आंसर भी अपन को याद है, तो इसमें हम लिख देंगे यहाँ से he chose the road that was less travelled, ठीक है, दैट वॉज लेस ट्रेवल्ड, ठीक है, ऐसा हमें Central Idea लिखते चलना है। And more challenging, and more challenging, ठीक है, तो ऐसे हम लिख दें। एक और आंसर मिला दें इसमें, एक और याद है, यदि नहीं है मान लो तो इतना हो गया, इतने में आपको 3 नंबर दे देगा जांचने वाला, ठीक है, क्योंकि आपने यहाँ सारी चीज़ें क्लियर की हैं ना, पोएम का नाम लिखा, पोएट का नाम लिखा, एक नंबर तो यही खुश हो जाएगा, वो दे देगा, ठीक है। तो ये ऐसे हमें इसका Central Idea लिखना है। इसमें एक आंसर और हम मिला देते हैं, ठीक है, जैसे कि what do yellow wood represent, तो इसमें हम लिख देते हैं। अब ऐसा बीच बीच में हम इन दिस पोएम लिखते चलें तो ज़्यादा सही है। यहाँ पे भी लिख दें in this poem, in this poem, यहाँ हम क्या लिखेंगे, इन दिस पोएम, इस पोएम में, इसका मतलब है इन दिस पोएम और कॉमा लगा दें, ठीक है, यहाँ पे भी कॉमा लगा सकते हैं। तो in this poem the yellow wood represent, ठीक है, the yellow wood represent the season of autumn, ठीक है, द सीजन ऑफ ऑटम, ठीक है। तो yellow wood season of autumn को रिप्रेजेंट करती है। Yellow refers to the yellow leaves, ठीक है, yellow refers to the yellow leaves, ठीक है माय डियर स्टूडेंट। तो आपको ऐसे लिखते चलना है, yellow leaves that fall during autumn, ठीक है, दैट फॉल ड्यूरिंग द ऑटम। तो इस टाइप से हमें Central Idea लिखना है। इतना अच्छा आप लिख लोगे मस्त, तो मैं गारंटी देता हूं आपको जांचने वाला 3 नंबर देगा, ये Central Idea हो गया, ठीक है। और यदि जितने भी मान लो आपको 3 आंसर याद हैं तो 3 लिख दिए, 4 हैं तो चौथा भी इसमें मिला दो, ठीक है। आपको जितने आंसर याद हैं उस पोयम के जिसका Central Idea आया, वो सारे आंसर आपको ऐसे क्रम से लिख देना है जमा के, ऐसा अकॉर्डिंग टू पोएट करके। हर आंसर के पहले आप ये भी लिख दो इन दिस पोयम, यहाँ पे भी लिख सकते हो इन दिस पोयम। बस शुरू में अकॉर्डिंग टू पोएट लिख दिया, फिर एक आंसर लिख दिया, फिर अगला लिखना है इन दिस पोयम, फिर अगला आंसर लिख दिया, फिर इन दिस पोयम, फिर अगला आंसर लिख दिया, इन दिस पोयम अगला आंसर लिख दिया। ऐसे आपका Central Idea हो गया। और एक सिंगल पेज में आप एक 3 नंबर का क्वेश्चन कीजिएगा, मैं गारंटी देता हूं कि आपको जांचने वाला ऐसा राइट लगाएगा खुश होके और तीन में से तीन नंबर दे देगा, बिल्कुल ठीक है। तो देख लो, प्रैक्टिस कर लो और मुझे फोटो भी भेज सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नंबर नोट कर लो फोटो भेजने के लिए seven five zero double nine two nine two eight two. चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।